Hello everyone, Swami Vivekanand institute में आपका एक बार फिर से स्वागत है। सो, आज हम लाइब्रेरी information science रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, that is your user studies and user education. So basically user study क्या होता है एंड उसके हिसाब से user education देना या उसका क्या महत्व है लाइब्रेरी information science के लिए। बहुत ही कॉमन टर्म्स हैं user studies and user education. ठीक है, अगर हम इस पे बारे में बात करें तो user को एजुकेट करना या फिर user की स्टडी करना कि किस तरीके का user लाइब्रेरी को यूज़ करने आ रहा है, डॉक्यूमेंटेशन को यूज़ करने आ रहा है, क्योंकि आजकल लाइब्रेरी सिर्फ और सिर्फ प्रिंटेड डॉक्यूमेंट्स का ही एक संग्रहालय नहीं रह गया है। इसके अंदर डिजिटल information भी है, उनको एक्सेस करने के लिए बहुत सारे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स भी हैं। इसके अलावा कंप्यूटर लिटरेसी होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कंप्यूटर लिटरेसी व नेटवर्क के बारे में जानकारी होना, ये सब कुछ user education के अंदर कि किस तरीके से वो अपने रिसोर्सेज को एक्सेस करे, क्या वे यूज़ करे, वो चीज़ हम user education के अंदर पढ़ते हैं। और उससे पहले की जाती है यूज़र स्टडी, यानी कि किस टाइप का user, कौन-कौन user आपकी लाइब्रेरी को एक्सेस कर रहा है, क्या उनकी बिहेवियर स्टडी है, किस अकॉर्डिंग की वो information एक्सेस करना चाहते हैं, उनके बारे में जानकारी एकत्रित करना या एक तरह से अपने user की पहचान करना user स्टडी कहलाता है। तो आइए इन्हीं को और डिटेल में पढ़ते हैं। User education and user studies, सबसे पहला जो हम टर्म लेके चल रहे हैं that is user studies. User study में आप देखते हैं टाइप ऑफ यूज़र्स जो इसके अंदर इन्वॉल्व होंगे, क्योंकि हर कोई user सिमिलर नहीं होता, सबकी अपनी डिफरेंट information नीड होती है, सबका अपना डिफरेंट information एक्सेस करने का तरीका होता है। तो हमें टाइप ऑफ यूज़र्स इसके अंदर एलैबोरेट करते हैं। कुछ लिटरेट यूज़र्स होते हैं, कुछ इलिटरेट होते हैं, किसी को कंप्यूटर लिटरेसी नहीं होती, कोई और किसी के बारे में जानकारी नहीं जानता, तो डिफरेंट टाइप ऑफ यूज़र्स यहाँ पर इन्वॉल्व होते हैं। ठीक है, यूज़र स्टडी का मतलब क्या है? यूज़र स्टडी मीन यानी कि एक पर्टिकुलर डेफिनेशन या क्या उसका मतलब है, क्यों ज़रूरी है वो, इसके अंदर हम पढ़ते हैं। User study means it deals with the type of information needed by user. ये उन चीज़ों के अंदर काम करती है जहाँ पे user को अपनी information नीड चाहिए या यूज़ करनी है, तब जाके हमें पता चलता है कि किस टाइप की यूज़र स्टडी उसके लिए इम्पॉर्टेंट होगी अकॉर्डिंग टू डिसाइड या अकॉर्डिंग टू उसकी क्या information नीड है ये देखकर।
दूसरी चीज़, इट्स अ सिस्टमेटिक एग्जामिनेशन, क्योंकि यहाँ पे हम स्टडी कर रहे हैं, of the characteristics and behaviour, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहीं से आपको पता चलता है कि किस तरीके से रिएक्ट कर रहे हैं वो, क्या बिहेवियर उनका है, किस तरीके की information वो एक्सेस करना चाहते हैं, that is involve in user studies. ठीक है, तो एग्जामिन करना कैरेक्टरिस्टिक्स को, उनकी विशेषताओं को और उनके बिहेवियर को कि किस तरीके से वो ढूंढ रहे हैं चीज़ों को, क्या उनके बिहेवियर के एस्पेक्ट्स हैं, of the user of the service and system, किस तरीके के सिस्टम में वो किस तरीके की सर्विस ढूँढने जा रहे हैं और कौन user है, इस बात की स्टडी करना, डिटेल एग्जामिनेशन करना, that is your user study. It is also known as information transfer studies या information need study, behaviour study. ये इसके दूसरे नाम है, ये दूसरी टर्म्स है जिसके नाम से user स्टडी को जाना जाता है। चाहे हम इसको user स्टडी कह लें, चाहे information ट्रांसफ़र स्टडीज़ कह लें या फिर information नीड स्टडीज़ कह लें, ये सारे कथन एक ही चीज़ों को स्पष्ट करते हैं कि आपको आपके user की स्टडी करनी है कि वो किस तरीके का user है, क्या उसका बिहेवियर एस्पेक्ट है, किस टाइप की information उसको एक्सेस करनी है और वो आप किस अकॉर्डिंगली दे पाएँगे उसको। ठीक है, user education इसके बाद की टर्म है बिकॉज विदाउट user के स्टडी के आप उसको प्रॉपर user education नहीं दे सकते। अगर इसके बगैर आप उसको एजुकेशन दोगे तो आपने क्या किया, अपना आधा काम किया कि उसको जस्ट एजुकेट कर दिया, जो आपका काम था आपने कर दिया, उसने उस चीज़ को कितना इस्तेमाल किया, किस तरीके से उसको रिएक्ट किया, क्योंकि ईच एंड एवरी user जो भी सोच रहा है या कुछ भी information एक्सेस करने का तरीका है, सोचने का तरीका है, ऑल आर डिफरेंट। तो किस तरीके से वो आपकी चीज़ को इम्प्लीमेंट कर रहा है। कुछ होते हैं कि बहुत ज़्यादा एक्टिव यूज़र्स होते हैं, कुछ एक्सपेक्टेड यूज़र्स होते हैं, तो वो डिपेंड करता है कि आपके user स्टडी पे कि आपके यहाँ पर लाइब्रेरी के अंदर किस टाइप का user आ रहा है और क्या user स्टडी उसमें करने की ज़रूरत है। आगे बढ़ते हैं इसी के अंदर planning of user study. Planning of user study यानी कि आप उसकी प्लानिंग के लिए, user स्टडी के लिए क्या-क्या प्लान करोगे या क्या एक तरह का एनवायरनमेंट प्रिपेयर करोगे जब आपको user स्टडी करनी है उस पर्टिकुलर फील्ड के अंदर जहाँ पे आप user education प्रोग्राम चलाने की या मतलब उसके बाद चलाओगे after getting to know about your users. उनको स्टडी करना कि किस टाइप का user आपकी लाइब्रेरी के अंदर या कोई भी डॉक्यूमेंटेशन सेंटर के अंदर आ रहा है।
सबसे पहला, सर्वे द प्रीवियस स्टडी। पहले अगर कोई स्टडी हुई है उस डॉक्यूमेंटेशन सेंटर में या ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तो उसको एक्सेस किया जाएगा, क्योंकि उससे हमें बाकी जानकारियाँ मिल जाती है कि किस तरीके की पहले स्टडी इसके ऊपर हो चुकी है, उसका क्या रिजल्ट था, क्या आउटपुट आपको मिला था। अब आपको जो परफॉर्मा है, एक तरह का सैंपल है, वो उसके अकॉर्डिंगली पता चल जाता है कि आपको ये टाइप की स्टडी यहाँ पर इन्वॉल्व करनी है। जब आप प्रीवियस स्टडी को सर्वे कर लेंगे, देख लेंगे, उसके बाद आप अपनी दूसरे स्टेप की तरफ बढ़ेंगे, which is determine the variable to be study. वो डिटरमाइन करना कि कौन सा वेरिएबल है जो स्टडी किया जाना चाहिए, किस टाइप का पॉपुलेशन है जिसको स्टडी करना है, किस चीज़ के ऊपर आपने ये जो स्टडी करी है वो उसका आस्पेक्ट क्या है, स्कोप क्या है, वो डिटरमाइन करना। Then selecting the sample population. जाहिर सी बात है कि एक सैंपल पॉपुलेशन डिसाइड करना बहुत ज़रूरी है जब आप प्लान कर रहे हो यूज़र स्टडी को, क्योंकि आप एक्सेस पॉपुलेशन को भी नहीं कर सकते स्टडी। तो एक प्रॉपर सैंपल साइज होना इट्स मैंडेटरी, जिसके अंदर आप उनको स्टडी करोगे, आफ्टर दैट उसको और भी पॉपुलेशन में डिवाइड करके आप अपने डिफरेंट यूज़र्स को एक्सेस कर सकते हो। बट एक सैंपल साइज स्टार्टिंग की स्टडी में होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। After that determine the method of analysis the data. Then आपको जो भी डाटा आपने इकट्ठा किया बाय सैंपल पॉपुलेशन के बाद, तो वो कौन सा डाटा आप उसके अंदर एनालिसिस के लिए लगाओगे, किस तरीके का मेथड आप लेकर चल रहे हो जिससे आप एक्सेस करोगे अपने रिजल्ट को, वो यहाँ पे डिटरमाइन करना। देन इवेल्युएशन एंड प्रेजेंटेशन कर देना डाटा की जो भी एकत्रित हुआ है, चाहे आपने इंटरव्यू लेकर डाटा को कलेक्ट किया, क्वेश्चन से डाटा कलेक्ट किया है, ऑब्जर्वेशन से करा है, these are the different modes to collect data. तो उसके अकॉर्डिंगली आप जो भी डाटा आएगा उसको इवेल्युएट कर दोगे एंड प्रेजेंट कर दोगे, जिससे क्या हो जाएगा, आपको एक प्रॉपर परफॉर्मा मिल जाएगा कि किस तरीके से आपको अपनी यूज़र स्टडी इम्प्लीमेंट करनी है। जब आपने तैयारी पूरी कर ली है, प्लानिंग पूरी कर ली है, उसके बाद आ जाएगी इसकी methodology. Methodology of user studies. User studies के लिए क्या-क्या मेथोलॉजी हमें लगानी होती है, ठीक है, किस अकॉर्डिंगली हम यूज़र स्टडी कर सकते हैं, वो आपका इस स्लाइड के अंदर आ रहा है। तो अगर हम बात करें मेथड्स की कि आप यूज़र स्टडी किस किस प्रकार के तरीके को यूज़ करके कर सकते हो, क्या क्या मोड यूज़ करके कर सकते हो। पहला आता है आपका जर्नल और कन्वेंशनल मेथड्स, यानी प्रिंटेड मेथड्स, ठीक है, प्रिंटेड मेथड्स भी इसके अंदर आ जाएंगे।
Printed sources, conventional methods या फिर जर्नल मेथड्स जो कि ज़्यादातर यूज़ किए जाते हैं सामान्य तरीके, ठीक है। लाइक क्वेश्चनेयर प्रिपेयर करके आप बंटवा रहे हो अपने user या अपने सैंपल साइज़ के अंदर, सो that जो भी आपके सर्टेन ऑब्जेक्टिव्स हैं उससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं उनका जवाब देके आप डाटा कलेक्ट कर रहे हो कि किस तरीके से user का, user का माइंडसेट है या कैसा उसका बिहेवियर है, वो उसके क्वेश्चनेयर से आपको पता चल जाएगा, जो भी वो जिस तरह के भी आंसर्स देगा या जवाब देगा उसके अंदर। इंटरव्यू लेके, साक्षात्कार करके, ताकि आपको पर्टिकुलर पता चले फेस टू फेस इंटरव्यू करके कि user के दिमाग में क्या चल रहा है, किस तरह की information वो एक्सेस करना चाहता है, कितनी डिटेल में करना चाहता है, उसको किस चीज़ की, किस किस चीज़ों की नॉलेज है, ये सब कुछ आपको इंटरव्यू के अंदर भी डाटा कलेक्शन हो जाता है। इसके अलावा डायरीज, प्रॉपर्टी काउंटर्स पे डायरीज होती है, उस पर आप ऑब्जर्व कर रहे हो कि कितना user आ रहा है, किस चीज़ के लिए आ रहा है, क्या उसका मेन पर्पस है लाइब्रेरी विजिट करने का, ये भी इसके अंदर आ जाएगा। ऑब्जर्वेशन बाय सेल्फ, यानी कि यहाँ पे आप उससे ना कुछ पूछ के जस्ट टू ऑब्जर्व कर रहे हो कि user लाइब्रेरी के अंदर आ रहा है, फिर वो पहले कौन से सेक्शन को एक्सेस कर रहा है, वहाँ एक्सेस, उसको information मिल पाई या नहीं मिल पाई, उसका कोई क्वेरी है तो उसने किसी से पूछा या नहीं पूछा उस क्वेरी रिलेटेड, कैसे वो उसको आप ऑब्जर्व कर रहे हैं कि वो किस तरीके से लाइब्रेरी में आकर अपनी information ढूंढ रहा है, उसको वो एक्सेस हो पा रही है या नहीं, ये सब चीज़ें आप उसमें ऑब्जर्व कर रहे हो, उसके अकॉर्डिंग भी आप डाटा कलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा ऑपरेशन रिसर्च स्टडी करके भी आप कर सकते हो, जिसके अंदर ऑपरेशन रिसर्च स्टडी में जैसे कि आपने डिफरेंट टाइप ऑफ और भी स्टाफ्स को लगा दिया इस काम में कि आप एक्सेस करो, बच्चों से information निकलवाओ कि वो किस तरीके से डॉक्यूमेंटेशन को ढूंढते हैं, क्या-क्या तरीका अपनाते हैं, वो इसके अंदर आप और ढाल सकते हो। तो ये जो थे ये आपके जर्नल मेथड्स थे जो ज़्यादातर यूज़ किए जाते हैं डाटा कलेक्शंस के लिए, चाहे वो user स्टडी के लिए हो या कोई भी अनदर रिसर्च के लिए हो, ज़्यादातर यही यूज़ किया जाता है। इनडायरेक्ट मेथड्स, ये तो थे आपके डायरेक्ट मेथड्स के बीच में। इनडायरेक्ट मेथड्स लाइब्रेरी रिकॉर्ड, जहाँ पे user इन्वॉल्व नहीं हो रहा है, आप लाइब्रेरी रिकॉर्ड्स में एक्सेस कर सकते हो कि कितनी बुक कितनी बार इशू हो रही है, कौन सा डॉक्यूमेंटेशन ज़्यादा इशू किया जा रहा है, कौन सा डिजिटल कंटेंट ज़्यादा एक्सेस किया जा रहा है, कहाँ पे बच्चों को परेशानी आ रही है, कुछ उन चीज़ों का जवाब आप लाइब्रेरी रिकॉर्ड से भी ढूंढ सकते हो डाटा कलेक्शन के थ्रू। देन साइटेशन एनालिसिस के थ्रू भी आप डाटा कलेक्ट कर सकते हो in the field of user studies. And the last one is special and unconventional methods like computer feedback.
ईच एंड एवरी ऐप के बाद आपसे फीडबैक लिया जाता है। आई थिंक रेटिंग पूछी जाती है कि आप फाइव स्टार में से कितना स्टार्स दोगे। वन टू टेन स्केल के बीच में पूछा जाता है कि आप कितना स्केल देना चाहोगे या कितना आपको पसंद आया रेटस, या फीडबैक फॉर्म भरवाए जाते हैं। इसी तरीके से आप कंप्यूटर के अंदर फीडबैक फॉर्म डाल सकते हो, जिसके अंदर आप उनसे अपनी सर्विसेज के बारे में पूछ सकते हो कि आपको वो कैसी लगी, गुड थी या वेरी गुड थी या एक्सेलेंट सर्विसेज थी। इस अकॉर्डिंगली वहाँ से information कलेक्ट कर सकते हो। तो ये कुछ मैथोलॉजीज थी जिससे USER STUDIES इकट्ठी की जाती है या फिर उसके रिलेटेड डाटा कलेक्शन किया जाता है, ताकि आप जान सकें कि किस तरीके का user आपकी लाइब्रेरी को एक्सेस कर रहा है और किस टाइप का education program, user education program आपको अपनी लाइब्रेरी में चलाया जाना चाहिए या फिर चलवाना चाहिए। जब एक बार आपकी USER STUDIES हो जाए, ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट एक्सेस होता है that is your user education, ठीक है, क्योंकि जब आपको स्टडी से पता चल गया कि बच्चे को कहाँ कहाँ दिक्कत आ रही है या आपका किस टाइप के यूज़र्स आपकी लाइब्रेरी में एक्सेस करते हैं आपके डॉक्यूमेंटेशन को और कहाँ उनको इशू आ रहा है, उसके बाद जो टर्म आती है that is user education program या user education. User education क्या होता है? सबसे अगर बिल्कुल नॉर्मली बोला जाए तो user education का मतलब है जो भी वो information नीड एक्सेस करना चाहता है, information रिसोर्स एक्सेस करना चाहता है, उसकी संपूर्ण जानकारी उसको देना ताकि वह अपनी information जो नीड है उसको ईजिली सेटिस्फाई कर दे। लाइब्रेरी के अंदर लाइब्रेरी सर्विसेज रिसोर्सेज के बारे में उनको बताना, उनसे रूबरू करवाना ताकि वो एजुकेट हो each and every services and system से जो कि लाइब्रेरी के अंदर यूज़ किया जा रहा है। कोई भी चीज़ उनको ऐसी ना लगे कि ये चीज़ चल रही थी और उनको पता ही नहीं है उसके बारे में। जब आपको एक बार अपने user का पता चल जाता है, स्टडी हो जाती है कि ये user बहुत ही एफिशिएंट है, एक्टिव है, एक्सपेक्टेड user है, उसके अकॉर्डिंगली ही उनको user education प्रोग्राम में डाला जाता है और उनका ओरिएंटेशन या इंस्ट्रक्शन प्रोग्राम प्रोवाइड किया जाता है। तो आइए बात करते हैं इसकी डेफिनेशन की। अगर हम बात करें user education की, user education सबसे पहले ए एल ए ने प्रोवाइड किया था, अमेरिकन लाइब्रेरी एसोसिएशन ने, उसी की डेफिनेशन यहाँ पे लिखी हुई है। According to A L A glossary of library and information science, A L A glossary of library information science के अंदर ये जो डेफिनेशन है that is a definition of user education, जिसके अंदर आपको इसके नीड्स भी समझ में आ जाएंगे या फीचर्स भी समझ में आ जाएंगे कि user education बेसिकली होता है क्या। ठीक है, user education encompasses all type of activities designed to teach us about library services, facilities, organization of library resources and search strategy. यानी कि user को इन सब चीज़ों के बारे में बताना, लाइब्रेरी का क्या सिस्टम है, क्या रिसोर्सेज है लाइब्रेरी के, सर्च स्ट्रेटजीज किस किस तरीके की हैं, क्योंकि आजकल सारा कंटेंट डिजिटली प्रोवाइड हो रहा है।
तो information हाइड रहती है तो उसको कैसे एक्सेस किया जाए, कैसे वो सामने आए, कैसे उसका रिट्रीवल हो पाए, वो user को बताना, उसको एजुकेट करना ताकि वो अपनी information नीड को एक्सेस कर सके, यूज़ कर सके। डिज़ाइन टू टीच करना, लाइब्रेरी सर्विसेज क्या क्या हैं, ऑल टाइप ऑफ activities के बारे में बताना, that is user education. ठीक है, अगर अब user education क्यों इम्पोर्टेंट है इस बारे में हम देखा जाए तो अगर user education ना हो तो लाइब्रेरी में तो बहुत सारी सर्विसेज हैं। मान लो आपकी लाइब्रेरी के अंदर डॉक्यूमेंट डिलीवरी सर्विसेज भी है, ठीक है, डॉक्यूमेंट डिलीवरी भी आपकी लाइब्रेरी सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, आईआर भी प्रोवाइड कर रही है, information रिट्रीवल, वेब ओपैक भी प्रोवाइड कर रही है, ठीक है, आईएलएल भी प्रोवाइड कर रही है, इंटर लाइब्रेरी लोन भी, ठीक है। और एक user है वहाँ का जो कि बहुत ही पुराना user है, उसको सिर्फ पता है कि हाँ आईएलएल प्रोवाइड किया जाता है, डॉक्यूमेंट डिलीवरी प्रोवाइड किया जाता है और आईआर प्रोवाइड किया जाता है। बचा वेब ओपैक, उसको ये पता ही नहीं है कि ये सर्विसेज लाइब्रेरी के अंदर है और प्रोवाइड की जाती है। क्या पता इसकी मदद से उसका information एक्सेस और जल्दी हो जाए, और अच्छे से हो जाए, और ज़्यादा सोर्सेज उसको मिल जाए। तो ये जो चीज़ एक रह गई वो इस वजह से रह गई क्योंकि user को पता ही नहीं है, वो एजुकेट ही नहीं है उस प्रोग्राम के बारे में, उस सर्विस के बारे में जो कि लाइब्रेरी प्रोवाइड करती है। तो लाइब्रेरी के सोर्सेज, रिसोर्सेज, उसकी सर्विसेज के बारे में जानकारी देना और user को पूरी information प्रोवाइड करना, वो किस तरीके से अपनी information निकाल सकते हैं। क्योंकि आजकल लाइब्रेरी के अंदर भी अगर रैक्स के अंदर information रखी हुई है, बुक्स लगा रखी है, तो भी बच्चा एक बार एक्सेस कर सकता है, दो बार एक्सेस कर सकता है। बट जब बहुत ही सारे स्टैक्स हैं, बिलियंस ऑफ information है, तो बच्चा कितने रैक्स एक्सेस करेगा, कितना स्टैक एक्सेस करेगा। तो वहाँ पर उसको नीड पड़ती है एक प्रॉपर रेफरेंस सर्विसेज की, क्वेरी की, उसको सेलेक्टिव information चाहिए तो एस डी आई सर्विसेज की, करंट अवेयरनेस चाहिए तो करंट अवेयरनेस सर्विसेज की, डॉक्यूमेंट डिलीवर्ड चाहिए तो डिलीवरी की, डिजिटल कंटेंट चाहिए तो वो कहाँ से रिट्राइव होगा, वहाँ पर different type of information system की ज़रूरत पड़ती है जो कि user education प्रोग्राम से उसको मिल जाता है। तो आई होप सो आपको ये समझ में आ गया होगा कि किस तरीके का user education दिया जाता है। यही हम बात करते हैं मेथड्स की कि क्या मेथड्स यूज़ किए जाते हैं user education देने में। ठीक है, आपको पता होगा या आप भी जो भी लाइब्रेरी एक्सेस करते हो उसमें बहुत तरीके की अलग-अलग तरीके से user को एजुकेट किया जाता है।
Not only in library and information science, छोटा सा बच्चा अगर स्कूल में भी जाता है तो फर्स्ट डे उसका स्कूल ओरिएंटेशन डे मनाया जाता है। अब आफ्टर दैट जैसे वेकेशन के बाद बच्चा स्कूल या कॉलेजेस में जाएंगे तो उनका फर्स्ट डे फ्रेशर डे या फिर ओरिएंटेशन डे की तरह से मनाया जाता है, जिसमें उनको बताया जाता है कि जिस ऑर्गेनाइजेशन का वो हिस्सा बने हैं उसमें क्या-क्या चीज़ है, उसको उनकी फैसिलिटीज़ ऑर्गेनाइजेशन से जोड़ा जाता है, एक समय दिया जाता है ताकि वो उससे कनेक्ट कर सके। सिमिलरली user education के अंदर भी यही चीज़ें की जाती हैं ताकि आप, अ, जो भी user है उनको कनेक्ट कर पाएँ लाइब्रेरी की सर्विसेज रिसोर्सेज से। ठीक है, मेथड्स ऑफ user education के अंदर सबसे पहला मेथड आ रहा है लाइब्रेरी ओरिएंटेशन, यानी कि फर्स्ट डे ही या फिर जब भी user आ रहा है लाइब्रेरी के अंदर तो आप उसको लाइब्रेरी में ओरिएंटेशन दे सकते हो, यानी कि पूरा लाइब्रेरी का स्ट्रक्चर, पूरी लाइब्रेरी की information एक ही बार में उसको प्रोवाइड कर देना, एक काइंड ऑफ टूर करवाना लाइब्रेरी का कि यहाँ पे ये information रखी जाती है, यहाँ पे आप इस टाइप की information एक्सेस कर सकते हो, ये इस फील्ड की information देती है, ये वाला सेक्शन इस फील्ड का information देता है, यहाँ पर आप कंप्यूटर डिजिटल कंटेंट को एक्सेस कर सकते हो, यहाँ पे पीरियोडिकल्स को एक्सेस कर सकते हो, इस तरीके से उसका डिस्प्ले होता है। That is your web pack different services की। जितनी ज़्यादा लाइब्रेरीज का वो बढ़ रहा है, information बढ़ रही है, उतनी ही सर्विसेज एंड सोर्सेज भी बढ़ रहे हैं। तो जितना भी लाइब्रेरी उसके अंदर सर्विस या सिस्टम प्रोवाइड कर रही है वो सब आप ओरिएंटेशन वाले डे या जब भी user को ओरिएंटेशन की नीड लगे आप उसको वो करवा सकते हो। देन लाइब्रेरी ब्रोशर, ठीक है, एक प्रॉपर जगह का, जैसे कि आप कोई भी रेस्टोरेंट में जाते हैं या कोई भी होटल में जाते हैं तो वहाँ पे एक मेन्यू कार्ड में क्या होता है, उनकी सारी स्पेशलिस्ट या सारी डिशेस जो हैं वो सब कुछ आपको एक जगह पे मिल जाती है। आप हर जगह बुफे में जाके नहीं ढूंढते कि ये कहाँ है या वो कहाँ है। मेन्यू में या और जगह पे या बोर्ड्स के थ्रू मेन्यू में बता दिया जाता है कि आज ब्रेकफास्ट स्पेशल ये है या डिनर स्पेशल ये है, सो दैट आपको पता चल जाए कि क्या है, किस तरीके से है। ऐसे ही लाइब्रेरी में भी ब्रोशर्स आप रख सकते हैं सो दैट आपको पता चल जाए कि वेरियस सेक्शन में क्या-क्या information है, आपकी टाइप की information कहाँ मिलेगी या किस तरीके की information या सर्विस को एक्सेस करके आप अपनी information नीड को सेटिस्फाई कर सकते हो। तो ब्रोशर के थ्रू आप चेक कर सकते हो कैटलॉग्स बेसिकली लाइब्रेरी की information. लाइब्रेरी टूर करवा सकते हो पूरी लाइब्रेरीज़ का, जब बहुत बड़ी बड़ी लाइब्रेरीज होती है तो ईच एंड एवरी स्टैक्स में कि ये साइंस का एरा है या ये फिज़िक्स है या केमिस्ट्री है, ये रिलीजन रिलेटेड है, ये साइकोलॉजी रिलेटेड है, ये जर्नीलिया है। तो डिफरेंट टाइप ऑफ जिस भी क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंगली लाइब्रेरी क्लासीफाई हो रखी है उस कुछ तरीके उन बच्चों को बताना ताकि आगे आने वाले टाइम में उनको information एक्सेस करने में कोई भी दिक्कत ना हो।
Printed guide and descriptions लेकर कोई भी जगह की जानकारी हमें अगर चाहिए तो हम उनकी गाइड पढ़ते हैं, म्यूज़ियम के बारे में information जो भी कार्डेड की जाती है या फिर लिखी जाती है वो पढ़ते हैं, ठीक है। ऐसी लाइब्रेरी के प्रिंटेड गाइड्स हम पढ़ सकते हैं कि information कहाँ किस तरीके से रखी गई है उनकी जानकारी लेने के लिए। Audio and video tutorials very very जो आजकल फेमस चल रहा है, वेरी फेमस या वेरी इंफॉर्मेटिव जो भी टॉप पर है वो ज़्यादातर चीज़ें चल रही है एवी, ऑडियो एंड वीडियो, चाहे वो विजुअल्स के अंदर हो चाहे information के अंदर हो, इन चीज़ों से बच्चा ज़्यादा समझता है। कहाँ आप उसको एक बुक दे रहे हो टेक्स्ट की पढ़ने के लिए, कहाँ आप उसको एक वीडियो ट्यूटोरियल दिखा रहे हो, तो बच्चा इंटरेस्ट, user इंटरेस्ट लेके वो ज़्यादा अच्छे से एक्सेस कर लेगा। तो एवी बहुत ही फेमस हो रहे हैं आजकल लाइब्रेरी information science क्या हर जगह पर। तो आप वीडियो ट्यूटोरियल्स के अंदर डाल सकते हो, जैसे आपने कभी भी ओरिएंटेशन किया तो आप एक यूट्यूब वीडियो या एक ट्यूटोरियल डाल के लाइब्रेरी के पेज पे डाल सकते हो, ताकि बच्चा ईच एंड एवरी किस कभी भी टाइम उसको लगे 24/7 में, तो वो उसको वीडियो को एक्सेस कर रहा है और उसको पता चल गया कि उसको इसकी information कहाँ से मिलेगी, किस जगह से एक्सेस होगी। देन सेमिनार्स रख सकते हो आप, वर्कशॉप सेमिनार्स, ताकि यूज़र्स को टाइम टू टाइम नई नई information के बारे में बताएं। अब लाइब्रेरी एकदम से पहले तो ट्रेडिशनल वे में चल रही थी, एकदम से आपने लाइब्रेरी को ऑटोमेट कर दिया, स्टाफ को आपने उसकी प्रॉपर ट्रेनिंग दे दी बट user को नहीं दी। तो आप user के लिए क्या रख सकते हो, सेमिनार रख सकते हो। सेमिनार में सारे user आ गए, एक ही बारी में आपने सिखा दिया और प्रोजेक्टर के ऊपर सब बच्चों को ईजिली अंडरस्टैंड हो गया। नेक्स्ट टाइम आपको बताने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और पैक को अगर आपको समझाना है एक बार आप उनको करके दिखा दीजिए सेमिनार में, अगली बार से बच्चा user खुद ही एक्सेस कर लेगा अपनी information को। Then computer assistant instructions. Computer assistant instructions, जैसे कंप्यूटर में असाइन कर दिया आपने इंस्ट्रक्शन की फर्स्ट ये करिए देन सेकंड ये करें। कोई भी ऐप आप चलाते हैं तो वो पहले आपको इंस्ट्रक्शंस देता है, setup of instruction, drag it या फिर आपको स्क्रॉल करना है तो आपका ये चीज़ information आ जाएगी। फर्स्ट जब भी आप कभी भी कर रहे हैं वो आपको सिखा रहा है कि आप इस तरीके से इस ऐप को अच्छे से यूज़ कर सकते हो, उसके फीचर्स बता रहा है। That is computer assisted programs या इंस्ट्रक्शंस जो कि हम इसके अंदर दे सकते हैं। तो ये थे आपके मेथड्स ऑफ user education जो कि हम user education के अंदर शामिल करते हैं। इन्हीं तरीके से हम user को अच्छे से एजुकेट करते हैं, या बिब्लियोग्राफिक इंस्ट्रक्शन भी कह सकते हो आप इसको, ओरिएंटेशन भी कह सकते हो। ये भी user education के दूसरे ही नाम हैं जिनको हम user, user education के लिए यूज़ करते हैं। user education program library के अंदर होना इज़ नाउ नेसेसरी। अगर ये नहीं होगा तो जितनी ज़्यादा information बढ़ रही है, रिसोर्सेज बढ़ रहे हैं, सिस्टम बढ़ रहे हैं, जब तक user को ही नहीं पता होंगे तो वो उसको एक्सेस ही कैसे करेगा।
For example, books are for use, first law of library and information science given by S R Ranganathan. Books are for use जब तक वो विजिबल ही नहीं होंगी, दिखेंगी ही नहीं, क्लोज एक्सेस में रखी जाएगी, ओपन एक्सेस में नहीं रखी जाएगी, बच्चा कैसे यूज़ कर लेगा? इसीलिए उनको user को एजुकेट करना बहुत ज़रूरी है ताकि वो अपनी information को एक्सेस कर सके। तो ये टू टॉपिक्स जो कि ugcnet के काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इनको हमने आज डिस्कस किया, that is your user studies and user education. Hope so video को देख के आपको ये दोनों अच्छे से समझ में आ गए होंगे। इनसे रिलेटेड आप क्वेश्चन एक्सेस कर सकते हैं कि किस तरीके से इन पे क्वेश्चन आता है। अगर कोई भी आपको डाउट होता है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए वीडियो को अच्छे से एक्सेस कीजिए एंड लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। Thank you so much.